हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders चैनल पे। यह हमारा JavaScript का दसवां वीडियो है, इसमें हम If Statement सीखने वाले हैं। तो आइए देखते हैं If Statement होता है क्या। तो अगर आपका If Statement में आप कंडीशन ट्रू होगा तभी आपके ब्लॉक कोड के अंदर आपका कोड रन करेगा। तो JavaScript में इसके इसको सिंटैक्स से लिखने के लिए सबसे पहले इफ़ को यूज करेंगे, उसके बाद राउंड ब्रेसेस के साथ कंडीशन का यूज करेंगे, जो कि हमने कंडीशनल ऑपरेटर पिछले क्लास में हमने पढ़ा था। और उसके बाद करली ब्रेसेस का यूज करेंगे और करली ब्रेसेस में ही हम अप, अपना कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट कराएँगे या कुछ भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखेंगे। तो आइए अब इसका हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। यहाँ पे हमने अपना HTML editor open कर रखा है और सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेते हैं। यहाँ पर हमने एक अपना वेरिएबल ले लिया है ए नाम करके, उसमें 18 को असाइन कर दिए हैं और If Statement को भी हमने लिख दिया है यहाँ पे if round braces, उसके बाद इस साइन को यूज करेंगे। उसके बाद इसमें आप अपना जो प्रिंट कराना है उसे हम लिखते हैं। तो पहले इससे पहले हम कंडीशन चेक करा लेते हैं। तो यहाँ पे हम कंडीशन यहाँ पे चेक कराएंगे, तो a greater than equal to 18, अगर ए की वैल्यू 18 के बराबर या बड़ा हो तो क्या पे प्रिंट करेगा, यहाँ पे प्रिंट कर देगा you are your your category is young. तो आइए लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने लिख दिया कि जो प्रिंट कराना था your category is young. अब देखते हैं क्या होता है। कंसोल एरर देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। राइट, हमने राइट वर्ड को गलत लिख दिया है।
ये देखिए your category is young okay अब हम इसको हम इसका वैल्यू छोटा करके देख लेते हैं, सेवनटीन कर देते हैं, एट्टीन से छोटा सेवनटीन कर देते हैं, तो देखिए क्या आता है, कुछ भी आया नहीं हुआ, क्योंकि यह इस यहाँ पे कंडीशन चेक किया और इसको कंडीशन फॉल्स मिला, तो एक इसमें हमारा कोड रन ही नहीं हुआ। अगर इसी को हम 45 कर देते हैं तो देखिए 45 हमने कर दिया, उसके बाद देखिए क्या होता है, योर कैटेगरी is young, क्योंकि 18 से बड़ा बड़ा है, ठीक है। अब एक स्टेटमेंट और देख लेते हैं इसी में हम, कंडीशन डायरेक्ट चेक कराते हैं। इफ इफ स्टेटमेंट लिख करके, इफ पहले हमने इफ स्टेटमेंट लिख दिया, हमने इफ स्टेटमेंट लिख दिया। अब इसमें हम कंडीशन चेक करा लेते हैं। अगर ए की वैल्यू ए की वैल्यू एट्टीन सेवनटीन से छोटा हो, नहीं तो एट्टीन से छोटा हो, एट्टीन से छोटा लिख दीजिए, एट्टीन से छोटा हो तो यहाँ पे क्या प्रिंट करनी चाहिए, you are category of child, यहाँ पे हम चाइल्ड लिख देते हैं। अब देख लीजिए, बात का मतलब है यहाँ पे हमने कर दिया फोर्टीन, तो क्या रिजल्ट आएगा, योर कैटेगरी चाइल्ड। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमने फोर्टीन रखा तो पहले आया इस, इस कोड में, इस इफ में, इस इफ में चेक किया कि इसकी वैल्यू ए की वैल्यू 18 के बराबर या 18 से बड़ा है या नहीं, तो यहाँ पे नहीं मिला, तो फिर कोड को इसको यहाँ कोड से बाहर कर दिया, तो फिर इस यहाँ पे एक ही मिल गया। इस इफ में, इफ में चेक किया इसकी वैल्यू ए की वैल्यू 18 से छोटी है या नहीं, तो हाँ मिल गया हाँ, तो इसको प्रिंट कर दिया। तो अब तक आपको इसको क्लियर हो गया होगा।
अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालिएगा। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।